नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल raamban Nuske में। दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको कौन सी धातु के बर्तन में भोजन करने से क्या लाभ होते हैं और क्या हानि होती है, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक, सोना एक गर्म धातु है। सोने से बने पात्र में भोजन बनाने और करने से शरीर के आंतरिक और बाहरी दोनों हिस्सों में कठोर, बलवान, ताकतवर और मजबूत बनते हैं और साथ ही साथ सोना आंखों की रोशनी बढ़ाता है। नंबर दो, चांदी। चांदी एक ठंडी धातु है जो शरीर को आंतरिक ठंडक पहुंचाती है, शरीर को शांत रखती है। इसके पात्र में भोजन बनाने और करने से दिमाग तेज होता है, आँखों को स्वस्थ रखती है, आँखों की रोशनी बढ़ाती है और इसके अलावा पित्त दोष, कफ और और वायु दोष को नियंत्रित रखती है। नंबर तीन, kasa. कांसे के बर्तन में खाना खाने से बुद्धि तेज होती है, रक्त में शुद्धता आती है, रक्त पित्त शांत रहता है और भूख भी बढ़ती है। कांसे के बर्तन में खट्टी चीज़ें नहीं परोसनी चाहिए। खट्टी चीज़ें इस धातु से क्रिया करके विषैली हो जाती है जो कि नुकसान देती है। कांसे के बर्तन में खाना बनाने से केवल तीन परसेंट ही पोषण तत्व नष्ट होते हैं। नंबर चार, तांबा। तांबे के बर्तन में रखा पानी पीने से व्यक्ति रोग मुक्त बनता है, रक्त शुद्ध होता है, स्मरण शक्ति अच्छी होती है, लीवर संबंधी समस्या दूर होती है। तांबे का पानी शरीर के विषैले तत्वों को खत्म कर देता है, इसलिए इस पात्र में रखा पानी स्वास्थ्य के लिए उत्तम होता है। तांबे के बर्तन में दूध नहीं पीना चाहिए, इससे शरीर को नुकसान भी होता है। नंबर पाँच, पीतल। पीतल के बर्तन में भोजन पकाने और करने से कृमि रोग, कफ और वायु दोष की बीमारी नहीं होती। पीतल के बर्तन में खाना बनाने से केवल सात परसेंट पोषण तत्व ही नष्ट होते हैं। नंबर छः, loha. लोहे के बर्तन में बने भोजन खाने से शरीर की शक्ति बढ़ती है। लोहत्व शरीर में ज़रूर पोषण तत्वों को बढ़ाता है। loha कई प्रकार के रोगों को खत्म करता है, पांडु रोग मिटाता है, शरीर में सूजन और पीलापन नहीं आने देता, कामला रोग को खत्म करता है और पीलिया रोग को दूर रखता है। लेकिन लोहे के बर्तन में खाना नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसमें खाना खाने से बुद्धि कम होती है और दिमाग का नाश होता है। लोहे के पात्र में दूध पीना अच्छा होता है।
नंबर सात, एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम बॉक्साइट का बना होता है। इसमें बने खाने से शरीर को सिर्फ नुकसान होता है। यह आयरन और कैल्शियम को सोखता है, इसलिए इसके बने पात्र का उपयोग नहीं करना चाहिए। इससे हड्डियां कमज़ोर होती है, मानसिक बीमारियां होती है, लीवर और नर्वस सिस्टम को क्षति पहुंचती है। उसके साथ साथ किडनी फेल होना, टीबी, अस्थमा, दमा, वात रोग, शुगर जैसे गंभीर बीमारियां होती है। एल्यूमिनियम के प्रेशर कुकर से खाना बनाने से सेवन परसेंट पोषण तत्व कम होते हैं। नंबर आठ, mitti ke bartan. मिट्टी के बर्तनों में खाना पकाने से ऐसे पोषण तत्व मिलते हैं जो हर बीमारी को शरीर से दूर रखते हैं। इस बात को अब आधुनिक विज्ञान ने भी साबित कर चुका है कि मिट्टी के बर्तनों में खाना बनाने से शरीर के कई तरह के रोग ठीक होते हैं। आयुर्वेद के अनुसार अगर भोजन को पौष्टिक और स्वादिष्ट बनाना है तो उसे धीरे-धीरे ही पकाना चाहिए। भले ही मिट्टी के बर्तनों में खाना बनने में वक्त थोड़ा ज़्यादा लगता है, लेकिन इससे सेहत को पूरा लाभ मिलता है। दूध और दूध से बने उत्पादकों के लिए सबसे उपयुक्त है mitti ke bartan. मिट्टी के बर्तन में खाना बनाने से पूरे हंड्रेड परसेंट पोषण तत्व मिलते हैं। यदि मिट्टी के बर्तन से खाना खाया जाए तो उसका अलग ही स्वाद आता है। तो I hope दोस्तों ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके सेहत से रिलेटेड लाते रहते हैं। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।